हलो प्रेंट्स आज मां आपको बताऊंगा कि ए आई वे नेचुरल करने से पहले ये काम कर लो आप अपने गाह भैंस को आसानी से गरब ठहरा सकते हैं फोत इस तरह की कमेंट्स भी आते हैं प्रसुपाल को में इस तरह की दिकत भी होती है तो आज की वीडियो के अंदरा मां आपको बताऊंगा कि जब आप AI करवा रहे हैं या नेचुरल एदी आप क्रोश करवा रहे हैं आप अपने गाह भैंस को एदी आप उसे गरब ठहराना है तो उससे पहले आप ये काम कर लेना चाहिए उसके बाद में आप AI वे नेचुरल करवा ले आपका पशू में गरब देना चाहिए आज की वीडियो के अंदर आपको पूरी डिटेल से बताएगा वीडियो जूर लंबी होगी लेगने स्किप करके मैं देखना पूरा देखना इस चेनल पर अभी नए आए या पहली पर जूड़े हैं तो पहली पर चेनल को सब्सक्राइब कर लें साथ वेल आपको पताएगी चेनल पर सही सटीक साइंटिफिक मैथेड़ से आपको जानकारी दी जाती है देखो में जो भी आपको बताता हूं बहुत इस तरह की कमेंट्स भी आते हैं कि सर्फ इस तरह की मेडिशन होती हैं लेकिन मैं यह बता रहा हूं कि आप पूरी वीडियो सकती है आपके été में इस प्रकार भी आए चैसे कंड़िर हो चया घ्य हैं सुझ THERE में घ्राइख करने करें इस कोई नुझसाद करेंगा उसमें भी αपका पशू गरबिश्छ ज्यादा पने रहेंगे साथ मेदिया आप अपने पश्वों की जिस प्रकार से वेजायनल ड्रेसिंग करवाते हैं बचे दानी के सपाई करवाते हैं कुछ दवाच उडवाते हैं उसके बादें जब आप यही नेशुल करते हैं तो उसके बाद में भी आपको जो मैं यह बाते बता रहा हूं यह आपको करनी चाहिए वहाँ पर भी आपको सबसे ज्यादा अच्छा रिजल देखने को मिलता है लेकिन एक सर्थ है कि आपके पसू में किसी भी तरह का बच्चेदानी में इं रहना चाहिए वेजाणल इंसके आपको क्या ठीटमेंट करना चाहिए मेरे चैनल भी और उस इस्तति में भी आप ये क्रा सकते हैं क्योंकि उस स्क्राटिय का इंफेक्च्टों में देखने को नहीं मिलता है तो वाँ पर भी कराएंगे तो बैटरी जल देखने को मिलेगा और आपका पसु गरब जरूर ठहरेगा साथ में एक सर्त है की आपके पसु गरब ढहर जाएगा अच्छी बात है लेकिन देना कैसे हैं कब कितना देना है एक तो अपने पसु कि समय समय पर डिवर्मिंग और इसमें मैं आडनी कर रहा हूं, आप फश्बी तरह के इंटरनल वरिम्स नहीं संहीं उसकी वजह से बीकई पर पकारवत मीं नहीं में आ वा खोते हैं इस बाथ लिए जैसे आपका पश्बी हीट में आया है हीट में आया जैसे आपका पसु जब हीट में आया है हीट में आया तो आपको पता है कि आपका पसु पहले डिसाज देना स्टार्ट कर देता है तो उस इस्तती में आपको जो मैं एक बता रहा हूं कि यह पाउडर जो कौन सा सोडा फोस पाउडर यानि सोडि आप 50 ग्राम ये पाउडर उस पशू को आप खिला दे यानी 50 ग्राम पाउडर उसी दिन से खिलाना इस्टार्ट कर दे और लगातार आप जिस तरह से दूसरे दिन या तीसरे दन जब एई कराते हैं उसके बाद में भी आप लगातार 4 दिन या 5 दिन probability वैसे यह पावडर तीन दीन इती आ पहले और आप पुषू में इनेचरल करने के शे दिन थेन तक इतव को पचास प dalर यह पूर्ड़ पर सण को कहिलना है इस बात का द्यान में रखना उसके बाद में भी आपको लगाता है तीन दिन अपने पशू को ये पाउडर जो भी बांट या दाना मिसन दे रहे हैं उसमें मिलाकर करके देना बहुत अच्छा है यह आपके प्रसू की कर्शियर्ट बढ़ाता है अच्छा आपके पर देखने को मिलता है कई इस तरह गेरी तो पूरा देखा करें अब क्या करना है कि सात में अपने पशू को जिस तरह से आपका पशू ही ट में आगया इस प्रकाश्षे siya आपका पता लगे हैं हिट में आगया तो उसमें मिनरल्स जो जिद नीची जैसे उदान के तोर पर इच्रीन इस ब्यारी जन हे शीकत करुछ सकते हैं तो कि थी एग्रीमिन आई आती है विर्बे की ये मिले तो इन में से कोई से भी आप बोलस आप जब पसू डिसाज देता है उसी दिन से स्टार्ट कर दें और AI करने के बाद में तीन से चार दिन बाद में भी आप अपने पसू को दें यानि एक डबी आपके पसू में जिस प्रकार से बोईमिन जियार आती है उसमें साथ बोलस आती है एग्रीमिन आई आती है उसमें साथ बोलस आती है तो तीन दिन पहले चार दिन बाद हो गई इसी तरशे टोटाविट में एक डबी में दस बोलस आती है तो तीन दिन पहले साथ दिन बाद में कोई दिक्त नहीं है आप य पहले ही आप 4-6 गंटे पहले एक हार्मोनल इंजेक्शन बूसेरेलीन एसीटेड़ साल्ट का इंजेक्शन जुरू लगवा लेना चाहिए चाहे आपका पहली बर हीट में आया हो या चाहे 2-4 बर ही आपका प्रसुने तंग किया है किसी तरह का कोई इंफेक्शन नहीं है तो बूसे या खने आप नेचकिन डियन करवा रहे हैं इंजेक्शन लगवा ले पुठो में भी आपवा सकते हैं या काउ बुलिया वोफेलो बल कोई इंफेक्टेड बुल नहीं हो साथ में आप सीमन लगवा रहे हैं तो इस तरह किसी भी तरह की यानि रिजेक्टेड नहीं हो या जिनकी मोडिलीटी कम नहीं हो ये बाद आन में रखना तो आपका पसु करके आप अपने पसु में देखेंगे तो यह नुकसान किसी तरह का नहीं करेंगे बट आपके पसु में गरब ठहराने में सबसे मददगार शाबित होगी तो कराने से पहले आप यह आप अपने पर्शू को दे दें आप अपने पर्शू को गरब ठहरा लें लेकिन सरत इंफेक्शन नहीं रहना चाहिए वेजाइनल ड्रेचिंग करवा लिए तो उसके बाद में या फैस्ट जो मैंने आपके बताई है उसी के अंदरूप आप इनका उ पनीवाद